उस पर्ची को पढ़कर में जरा भी अंदाजा नहीं लगा पा रही थी कि अनुराग को वो बाते कैसे पता चल गई थी वो बाते कैसे उसनों उस पर्ची पर लिख दे थी चित्रह एक लंबी आप भरने के बाद फिर युक से बोल पढ़ती है घर पर जाने के बाद मैं उसी पर्ची को लेकर बैठी रही बार बार उस पर्ची में लिखी बातों को पढ़ती रही और रोते हुए ये सोचती रही कि आखिर अनुराग को वो बाते कैसे पता चल गई थी मन तो करना था कि उसी वक्त अनुराग से फोन करके पूछ लू कि आखिर उसे वो बाते कैसे बता चल गई थी मैं जानती थी कि फोन पर ये सब पूछना ठीक नहीं था उससे मिल कर ही मुझे बात करनी पड़ेगी पर मैं डरती थी कि कहीं उससे मिलने के बाद मैं उससे ये ना कह दूँ कि मैं भी उससे बहुत प्यार करती हो उसके साथ अपनी जिंदगी बिदाना चाहती हूँ इसी डर से मैं चुप बैठी रही और ना ही उसे कोई फोन कॉल किया ना मैसेज चित्रा कुछ सोचते हुए कहती है पूरे तीन दिन बेठ गये थे इन तीन दिनों में उस परची की बाते मेरे मन से जाई नहीं रही थी उस परची में सबसे नीचे जो चार लाईने लिखी हुई थी उसे बढ़कर तो मेरे होश ही उड़ गये थे बार-बार मुझे उन बातों का ख्याल आ रहा था जो अनुराग ने उस परची में लिखी थी मैं जब भी उस परची को बढ़ती थी तो मेरे दिल में अनुराग के लिए जगा बढ़ते जाती थी वो और गहराई के साथ मेरे दिल में बसते जाता था मेरी नजरों में अनुराग एक अलगी रूप में बस किया था एक ऐसा रूप जिसने मुझे मजबूर कर दिया था मेरी फैसले को बदलने के लिए मैंने कई बार इस बारे में सोच कर देखा कि मैं क्या करू अनुराग को अपनाओ या नहीं अपनाओ उसे अपनाना सही होगा या नहीं चित्रबारी आवाज में कहती है मैंने इसी बारे में बहुत गहराई से सोचा और मुझे याद आया कि जो भक्षानर था उसके हाथ पर पूरे पांच निशान बने हुए थे और अनुराग के हाथ पर तो बस एक निशान बना हुआ था और वो भी तब आया था जब उसकी मा रेवती नी उसे नदी में बहाय था इसका मतलब ये था कि अनुराग के अंदर भक्षानर के जरा से भी गुर नहीं थे वो बस उसका वंशच था वंशच उने के बाद भी अनुराग एक नेक और सच्चा इनसान था और तो और भक्षानर की जो सबसे बड़ी कमजोरी थी वो इस्त्रियां थी जिसे देखकर उसका मन तिल मिला होता था उसके अंदर की हवस जाग जाय करती थी पर अनुराग तो इस्त्रियों की तरफ देखता तक नहीं था यहां तक कि जब कभी मैं उसका गलती से हाथ भी पकड़ लेती तो वो डर से कापने लग जाय करता था जैसे उसने बहुत बड़ा कोई गुना कर दिया हो सिर्फ इस वज़े से कि अनुराग भक्षानर का वंशच है क्या मैं उसे बुरा समझने लग जाती थी तो मैं भी एक डायनी ना पर यहां दिल्ली आकर एक नई जिन्दगी जीना चाहती थी मुझे नगा हो सकता है कि मेरी तरह अनुराग भी एक नई जिन्दगी जीना चाहता हो और उसे देखकर तो ऐसा लगता था जैसे उसे पता ही नहीं हो कि वो भक्षानर का वंशच है पूरा एक हफ़ता लगा मुझे कोई फैसला लेने में और मैं इस फैसले पर निकली की सिर्फ इस वज़े से कि अनुराग भक्षानर का वंशच है मैं अपने प्यार को नहीं खो सकती हो दुनिया में हर किसी की किस्मत में प्यार नहीं लिखा होता और मेरी किस्मत में प्यार लिखा था मैंने सोच लिया था मैं उस प्यार को पा कर रहोंगी अनुराग को अपना बना कर रहोंगी मैं उसे किसी भी कीमत पर खोने वाली नहीं थी चितना इक लंबी आप हडते हुए कहती है एक हफते तक ना अनुराग ने मुझे कोई कॉल मैसेच किया था न मैंने उसे फिर मैंने ही उसे रविंद्र भवन बुलाया मैसेज करके जहाँ पर मेरी पेंटिंग एक्जिबीशन लगी हुई थी अनुराग ने अपने प्यार का इजहार एक कहानी के रूप में किया था तो फिर भला मैं अपने प्यार का इजहार इतनी आसानी से कैसे कर सकती थी इसले मैंने भी एक पेंटिंग बनाई थी जिसमें अनुराग के सवाल का जबाब था वही पेंटिंग रविंद्र भवन के पेंटिंग एक्जिबीशन में लगी होई थी जब मैंने अनुराग से कहा कि उसका जवाब उसी पेंटिंग में है तो पहले तो अनुराग कुछ समझी नहीं पाया पर जिस तरह से उसने मेरे दिल को पढ़ लिया था उसी तरह मेरी पेंटिंग को भी कुछी देर में पढ़ लिया और मेरा हाथ पकड़कर उसी पार्क में ले गया जिस पार्क की पेंटिंग मैंने बनाई थी वहीं पर मैंने अनुराग से अपने दिल की बात कह दी और अनुराग ने अपने दिल की बात हम दोनों ही एक दूसरे से अपने प्यार का इज़ार कर चुके थे और एक दूसरे को अपना चुके थे चित्रा कुछ मायूसी के साथ कहती है अनुराग से मैंने अपने प्यार का इजहार तो कर दिया था पर वो मुझसे फिर भी नारास था इस बात से कि अगर मेरी हां ही थी तो मैंने उसी वक्त उसको जवाब क्यों नहीं दिया था जिस वक्त उसने अपने प्यार का इजहार किया था मैं उसे कैसे बताती कि पहले मैं उसे बुरा इंसान समझती थी सिर्फ इसलिए क्योंकि वो भगशानर का वंश अच्छ है पर बाद में मेरी समझा है कि सर्फ वंश बुरा होने से इंसान बुरा नहीं होता है, वंश के कर्मों से फैसला नहीं होता है कि कोई इंसान अच्छा है या बुरा, बल्कि इंसान के खुद के कर्मों से फैसला होता है कि वो बुरा है या अच्छा, और वैसे भी मेरा फैसला तो उस परची को पढ़ने के बाद बतला था आसू की बून में फिर से हलचल होने लग जाती है और युग को फिर से चित्रा का चेहरा धुनला नजार आने लग जाता है कुछ दिर बाद जब आसू की बून की हलचल कुछ कम होती है और युग को चीजस पष्ट नजार आने लग जाती है तो वो देखता है कि चित्रा और अनुराग एक पार्ग में बैठे हुए थे घास के उपर वही पार्ग जिसे चित्रा ने अपनी पेंटिंग में बनाया था अनुराग और चित्रा दोनों ने एक दूसरे से अपने प्यार का इजहार कर दिया था और दोनों की दोस्ती का रिष्टा प्यार में तबदील हो चुका था पर अनुराग अभी भी चित्रा से खपा था इस बात से कि चित्रा ने उस दिन उसे कोई जवाब क्यों नहीं दिया था, जिस दिन उसने चित्रा से अपने प्यार का इजहार किया था, अनुराग फिर अपना सवाल चित्रा से पूछते हुए कहता है, तो फिर क्यों चित्रा जी क्यों आपने उस दिन मेरे सवाल का कुछ जवाब नहीं दिया चितरा अनुराग से जूट बोलते होए कहती है उस दिन कैसे आपके सवाल का जवाब दे देती अनुराग जी उस दिन तक तो मुझे खुद पता नहीं था कि मैं आपसे प्यार करती हूँ मैं तो आपको बस दोस्त ही समझती थी उस नजर से मैंने आपको कभी देखा ही नहीं पर जब आपने उस दिन मुझसे अपने प्यार का इजहार किया वो पड़्ची मुझे दी तब जाकर उस रात मुझे समझ आए कि वो रिष्टा जो हमारे बीच दोस्ती का था वो सिर्फ दोस्ती का नहीं था बल्कि प्यार का था आप ही हैं जो मुझे समझ सकते हैं मेरे दर्द को अपना सकते हैं मुझे बेगानी को अपना बना सकते हैं जिस तरह मेरे बिन будете कहानिया अधूरी है उसी तरह मेरी पेंटिंग भी बेरंग है आपके बिना अनुराग जी इतना कहकर चित्रा रोने ल आप उसके दर्द को समझने लग जाते हैं। मेरा दिल सिर्फ आपके लिए धड़कता है। चित्रा हरबढाट के साथ हां में अपना सिर हिलाते हुए कहती है हाँ अनुराग जी मैं जानना चाहती हो अनुराग चित्रा की सवाल का जवाब देते हुए कहता है मैं आपके रूम गया था चित्रा जी वहीं पर मुझे सब पता चला था चित्रा हैरानी के साथ अनुराग से कहती है आप मेरे रूम गय थे पर का अनुराग पलट कर जबाब देता है लाइब्रेरी में आप से मिलने के एक दिन पहले मैं आप से मिलने के लिए सीथे आपके रूम ही गया था पर आप वापर नहीं थी, कहीं बाहर गई हुई थी मैं भी दर्वाजे पर ताला लगा हुआ देखकर वहाँ से जाने ही वाला था पर तब ही मेरी नजर खिर्की पर पड़ी जोकी खुली हुई थी जब मैंने खिर्की से अंदर जाक कर देखा तो मुझे कमरे में कई सारी पेंटिंग नजर आए इतने सारी पेंटिंग कि मैं अपने आपको रोक नहीं पाया और खिर्की से ही अंदर चला गया जब आपकी कमरे के अंदर गया तो मैंने देखा कि इतना कहते ही अनुराग अतीत की यादों में चले जाता है उसे वो पल याद आने लग जाता है जब वो चित्रा के कमरे के अंदर गया था अनुराग चित्रा के कमरे के अंदर मौजूद था और अपनी नजरे चित्रा के कमरे के चारों तरफ फेरते जा रहा था कमरे के चारों तरफ धेर सारी पेंटिंग्स टंगी हुई थी जिनने चित्रा ने खोद अपने हाथों से बनाया था अरुराग उन पेंटिंग्स को एक एक करके देखी रहा था कि तब ही उसकी नज़र एक ऐसी पेंटिंग पर पढ़ती है जिसे देखकर उसकी निगाहें वहीं पर उख जाती है उस पेंटिंग के अंदर एक बच्ची थी जो कि हॉस्पिटल के अंदर बैट पर लेटी हुई थी उस लड़की की तब्वित काफी खराब लग रही थी जैसे कि वो मढ़ने की हालत में हो उसका शरीर सफेद बढ़ चुका था उस बच्ची के बैट के अगल बगल ही दो बैट पर एक और एक आदमी लेटे हुए थे उन दोनों के हाथ में सीरिंच लगी हुई थी जो सीधे उस बच्ची के दाए और पाए हाथ से चुड़ी हुई थी उस सीरिंच की नरी से उस आदमी और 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 एक साही से लड़ रहा था जैसे वो मौत का साया हो ऐसी कई सारी पेंटिंग उस कमरे के अंदर बनी हुई थी जिसमें एक माबाप अपनी बच्ची को बचा रहे थे कभी अपनी ऑक्सीजर उसे दे कर तो कभी खुद मरकर हर पेंटिंग में उस बच्ची के माता-पिता अपन हा रहे हो पर अंदर से बहुत दुख्यों अनुराग जैसे-जैसे कमरे में लगी सारी पेंटिंग स्को बड़े गौर से देखते जा रहा था उसके आंके नम होते जारे ही ती उस कम्रे में एक चित्रा पेंटिंग भी सामने सबसे जादा हसते हैं, वो लोग अकेले में सबसे जादा रोते हैं, और आप भी ओने लोगों में से एक है चित्रा जी, अगली पल अनुराग खिरकी से ही कमरे से बाहर निकलने लग जाता है, कमरे में लगी पेंटिंग्स को देख कर, अनुराग के अंदर एक सालाब भ माफ कीजेगा, आपके लिए नहीं, मेरी चित्रा जी के लिए, वो चित्रा जी जो बच्पन से ही कई दुखदर्द अकेले सहती हुई आ रही है, पर अब मैं उन्हें वो दुखदर्द अकेले नहीं सहने दूँगा, उनके सारे दुखदर्द को खुद अपना लोगा, मु आपकी तरह मैं भी इस दुनिया में अकेला ही हूँ, मेरा भी इस दुनिया में कोई नहीं है, पर जब से आप मुझे मिली है, मुझे जीने की एक उम्मीद मिल गई है, मैं आपको हमेशा खुश देखना चाता हूँ, सिर्फ खुशी नहीं, मैं आपको अपना बनाना चाता अब मैं इस दुनिया में अकेला नहीं रहना चाहता हूँ, आपको अपना हमसफर बनाना चाहता हूँ, आपने मेरी बेरंग जिंदगी में रंग भर दिये हैं, और अब मैं आपकी दुनिया को खुशी के किस्तों से भरना चाहता हूँ, अब तक मैं अधूरा था, अब आपक पाकर पूरा होना चाहता हूँ, अदीद में हुए किस्तों को भुला कर आपके साथ नई शुरुवात करना चाहता हूँ, अनुराख खत के आखिर में चार लाइने लिखते हुए, उन्हें खुद पढ़ते हुए खुद से कहता है, जो तुमने मेरी आखों में देखा है, वह यक्षिनी के कहाने, यक्षिनी एक आख है, यक्षिनी तेरा ख्वाब है झाल